jharkhand news में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं सुबह से लेकर शाम तक की तमाम बड़ी खबरों को। इससे पहले आप झारखंड के किस जिले से news को देख रहे हैं, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। साथ ही डेली अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूले। आज का लाइक एम 500 है, उम्मीद करते हैं आप इसे जरूर पूरा करेंगे। झारखंड में 8वीं, 9वीं, 11वीं की परीक्षा को लेकर कोई तैयारी नहीं। झारखंड academic council jac board परीक्षा के साथ साथ 8वीं, 9वीं और 11वीं की परीक्षा में भी बदलाव किए हैं। विभाग द्वारा पहले ही जारी किया गया है कि परीक्षा जून तक आयोजित किया जा सकता है, लेकिन अभी तक परीक्षा के आयोजन को लेकर कोई तैयारी नहीं हो पाई है। जैक अध्यक्ष अनिल कुमार महतो बताते हैं कि इस बार 8वीं, 9वीं और 11वीं की कक्षा के परीक्षा को लेकर दोगुना दबाव बढ़ा है। यह पहला मौका होगा जब इन तीनों कक्षाओं की परीक्षाएं ओएमआर सीट के साथ साथ थ्योरी पेपर भी बच्चों को देना होगा। अभी तक सिर्फ ओएमआर सीट पर ही परीक्षा आयोजित की गई थी। उन्होंने बताया कि पहले बोर्ड परीक्षा आयोजन के बाद दूसरी ओर ध्यान दिया जाएगा। साल 2022 का पहला सूर्य ग्रहण 30 अप्रैल को। इस साल अप्रैल महीने में साल 2022 का पहला सूर्य ग्रहण लगने जा रहा है। हालांकि सूर्य ग्रहण को धार्मिक तौर पर अशुभ माना जाता है, लेकिन वैज्ञानिक दृष्टिकोण से इसे खगोलीय घटना के रूप में देखा जाता है। बता दें, सूर्य ग्रहण 2022 के दौरान सूतक काल पर खगोलविदों और ज्योतिषियों की खास नज़र होती है। ग्रहण के समय आमतौर पर गर्भवती महिलाओं को खास एहतियात बरतने की सलाह दी जाती है। वहीं बुजुर्ग और बच्चों की भी इस दौरान घर से बाहर निकलने की मनाही होती है। सूर्य ग्रहण का वैज्ञानिक पक्ष यह भी है कि जब चंद्रमा सूर्य की पूरी तरह से ढक लेता है तो ग्रहण माना जाता है। ज्योतिषियों के मुताबिक यदि ग्रहण भारत में नजर नहीं आता तो यहाँ सूतक काल की मान्यता नहीं होती। साल 2022 का पहला सूर्य ग्रहण अप्रैल महीने की 30 तारीख को लग रहा है। हिजाब विवाद एचसी के फैसले पर कांग्रेस विधायक के बिगड़े बोल। हिजाब विवाद पर आए कर्नाटक हाई कोर्ट के फैसले पर झारखंड के कांग्रेस विधायक इरफान अंसारी ने नाराजगी जताई है। उन्होंने आरोप लगाया है कि देश के अदालतों को भाजपा चला रही है। अंसारी ने Ranchi में कहा कि भाजपा देश में अदालत चला रही है और वह बेवजह समाज में धार्मिक विभाजन पैदा कर रही है। कोर्ट के फैसले पर अंसारी झारखंड विधानसभा में सदन के बाहर पत्रकारों से बात कर रहे थे। इस दौरान उन्होंने कहा, मैं अदालत के फैसले पर टिप्पणी नहीं करना चाहता हूं। हालांकि ऐसा लगता है कि भाजपा अब अदालत भी चला रही है। यह एक बुरी मिसाल कायम कर रही है। शिक्षक एक जिले से दूसरे जिले में करवा सकेंगे तबादला। झारखंड में शिक्षक जल्द ही एक जिले से दूसरे जिले में अपना ट्रांसफर करवा सकेंगे। इसकी तैयारी सरकार के स्तर पर शुरू हो गई है। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने कहा है कि शिक्षकों के अंतर जिला स्थानांतरण के लिए सरकार नई नीति बना रही है। जल्द इसकी अधिसूचना जारी की जाएगी। उन्होंने यह जानकारी बजट सत्र में मुख्यमंत्री प्रश्नकाल के दौरान राजमहल से भाजपा विधायक अनंत कुमार ओझा के सवाल पर दी है।
होली के दिन कैसा रहेगा मौसम का मिजाज? होली के दिन राजधानी Ranchi सहित झारखंड के कई जिलों में आंशिक बादल छाए रहेंगे, बारिश का अनुमान नहीं है। मौसम विभाग ने अपने पूर्वानुमान में बताया है कि 16 मार्च को मौसम शुष्क रहेगा और आसमान साफ रहेगा। आसमान में हल्के बादल छाए रह सकते हैं। यह स्थिति 20 मार्च तक संभव है। इस दौरान अधिकतम और न्यूनतम तापमान चढ़ सकता है। मौसम विभाग ने अपने पूर्वानुमान में बताया है कि होली के दिन मौसम आंशिक बादल छाए रह सकते हैं। लालू प्रसाद होली में नहीं ले सकेंगे पकवान का स्वाद। झारखंड की राजधानी Ranchi के रिम्स के पेइंग वार्ड में भर्ती चारा घोटाले में सजा याफ्ता लालू प्रसाद होली में पकवानों का स्वाद नहीं ले पाएंगे। उनकी मौजूदा सेहत को देखते हुए इलाज कर रहे डॉक्टरों ने उन्हें कंट्रोल डाइट पर रखने और मीठे पकवान व तला भुना खाने पर रोक लगा दी है। उनकी किडनी पर विशेष नज़र रखी जा रही है। बता दें, चारा घोटाले में सजायाफ्ता व राजद supremo Lalu Prasad kidney failure और असंतुलित बीपी शुगर से जूझ रहे हैं। जैक बोर्ड मैट्रिक और इंटर की परीक्षा को लेकर है तैयार। मैट्रिक और इंटरमीडिएट की बोर्ड परीक्षाएं 24 मार्च से शुरू होने वाली है। Ranchi जिले में एक सौ बासठ केंद्रों पर दसवीं और बारहवीं के इकहत्तर हज़ार नौ सौ चौबीस विद्यार्थी परीक्षा देंगे। इन परीक्षाओं के सफल संचालन को लेकर उपायुक्त छवि रंजन ने सोमवार को समाहरणालय में जिला शिक्षा पदाधिकारी और केंद्राधीक्षकों के साथ बैठक की। उपायुक्त ने कोविड नाइन्टीन प्रोटोकॉल का ध्यान में रखते हुए परीक्षार्थियों के बैठने की व्यवस्था करने का निर्देश दिए। सीएस दे सकेंगे पाँच लाख रुपए तक सीएम असाध्य रोग योजना के इलाज के लिए स्वीकृति। स्वास्थ्य, चिकित्सा, शिक्षा एवं परिवार कल्याण विभाग के अनुदान मांग पर सरकार का पक्ष रखते हुए स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने कहा कि मुख्यमंत्री असाध्य रोग योजना में इलाज के लिए पाँच लाख रुपए तक की स्वीकृति अब सिविल सर्जन दे सकेंगे। पाँच लाख से ऊपर तथा दस लाख रुपए तक के इलाज की स्वीकृति विभाग स्तर से होगा। इससे ऊपर होने वाले खर्च की अनुमोदन कैबिनेट से होगा। सरकार राष्ट्रीय उच्च पथ के किनारे ट्रामा सेंटर का निर्माण करेगी। रिम्स पर मरीजों का भार घटाने का प्रयास हो रहा है। झारखंड के बाजारों में चढ़ा होली का रंग। राजधानी के बाजार पर होली का रंग चढ़ चुका है। शहर के चौक चौराहों से लेकर अपर बाजार की रंगरेज गली तक की दुकानें में होली की रौनक दिख रही है। रंग, अबीर, गुलाल, पिचकारी, टोपी और तरह तरह के मास्क से स्लॉट सज चुके हैं। ग्राहकों की भीड़ भी बाजारों में दिख रही है। बाजार में छोटे बच्चों के लिए एक से बढ़कर एक पिचकारियां और बैलून रंग उपलब्ध हैं। खास बात यह है कि इस बार होली के बाजार को लेकर दिल्ली और कोलकाता तक के प्रोडक्ट की अच्छी खासी खेप उतर गई है। झारखंड में बढ़ रहा इलेक्ट्रिक वाहनों का क्रेज। ऑटो सेक्टर का बाजार बदल रहा है। अब इलेक्ट्रिक व्हीकल का क्रेज तेजी से बढ़ रहा है। देश भर में 2021 में इलेक्ट्रिक व्हीकल की बिक्री दोगुनी हुई है। इस वर्ष देश भर में 10 लाख इलेक्ट्रिक वाहनों की बिक्री की उम्मीद है। एसएमई के अनुसार इस साल हर मिनट में दो इलेक्ट्रिक गाड़ियां बिकेगी, जबकि पिछले 15 वर्षों में अनुपात डेढ़ घंटे में एक वाहन बिकने का था।
कल से झारखंड के 12 से 14 साल तक के तेईस लाख नब्बे हजार बच्चों को मिलेगा टीका। स्वास्थ्य मंत्रालय ने 12 से 14 साल के बच्चों को कोरोना टीकाकरण अभियान से जोड़ने की घोषणा कर दी है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मांडविया ने सोमवार को ट्वीट कर देश के सभी अभिभावकों को अवगत कराया है कि देश में 16 मार्च से इस आयु वर्ग के बच्चों का टीकाकरण शुरू किया जा रहा है। झारखंड के 12 से 14 साल के तेईस लाख नब्बे हजार बच्चों को कोरोना से बचाव के लिए टीका देने की तैयारी है। जिलावार सूची भी तैयार की गई है। Ranchi में 12 से 14 साल की उम्र के दो लाख ग्यारह हजार एक सौ अड़तीस और धनबाद में एक लाख चौरानवे हजार बच्चों को चिन्हित किया गया है। खून की कमी झेल रहा लातेहार का ब्लड बैंक। लातेहार का ब्लड बैंक इन दिनों खून की कमी से जूझ रहा है। 14 मार्च को ब्लड बैंक में मात्र तीन यूनिट रक्त ही उपलब्ध था। ऐसा नहीं है कि यह पहली बार हुआ है। रक्तदाताओं की कमी के कारण ब्लड बैंक में हमेशा ही रक्त का अभाव रहता है। हालांकि जिला प्रशासन, red cross society, voluntary blood donor association एवं अन्य सामाजिक संगठनों द्वारा विभिन्न अवसरों में रक्तदान शिविर का आयोजन अवश्य किया जाता है, लेकिन इन शिविरों में रक्तदाताओं की उपस्थिति काफ़ी कम होती है। ऐसे में लक्ष्य के अनुसार रक्त संग्रहण नहीं हो पाता है। बिशुनपुर सामूहिक दुष्कर्म के तीन आरोपियों को जेल। बिशुनपुर प्रखंड के एक गांव में शनिवार की रात तेरह वर्षीय नाबालिग लड़की के साथ हुए सामूहिक दुष्कर्म में शामिल दस आरोपियों को बिशुनपुर पुलिस ने गिरफ्तार कर सोमवार को न्यायालय में प्रस्तुत किया, जिसमें तीन आरोपियों को गुमला जेल व सात आरोपियों को रिमांड होम भेजा गया है। इधर थाना में सोमवार को प्रेस कॉन्फ्रेंस कर एसडीपीओ मनीष चंद्र लाल ने कहा कि शनिवार को लड़की गांव में ही एक शादी समारोह में भाग लेने अपने गांव के नाबालिग चाचा के साथ गई हुई थी, जहां से लौटने के क्रम में अरैया गांव के दस युवकों ने उसे पकड़ लिया और पीड़िता के चाचा को मारकर भगा दिया। मछली व्यवसायी के मुंशी से 10 लाख की लूट। झारखंड के देवघर जिले के मधुपुर के मार्गोमुंडा थाना क्षेत्र के केराकुंडी जंगल के निकट देर रात को अपराधियों ने मछली व्यवसायी के मुंशी व चालक से दस लाख इकसठ हजार रुपये लूट लिए। कहा जा रहा है कि जंगल में काले रंग की अल्टो कार ने पिकअप वैन को ओवरटेक कर रोका। इसमें चार अपराधी सवार थे। इस बीच चार बाइक पर सवार होकर आठ से दस और अपराधी वहां पहुंचे और उनसे मारपीट की। इसके बाद पैसों से भरा बैग ले लिया। सैफ महिला फुटबॉल चैंपियनशिप। झारखंड के जमशेदपुर में SAFF South Asian football association under 18 महिला फुटबॉल चैंपियनशिप की शुरुआत मंगलवार से जेआरडी स्पोर्ट कॉम्प्लेक्स में होगी। पहला मैच मेजबान भारत व नेपाल के बीच खेला जाएगा। यह मुकाबला शाम सात बजे से दुधिया रोशनी में होगा।
बता दें, तीन साल बाद जेआरडी स्पोर्ट कॉम्प्लेक्स में दर्शकों की एंट्री होगी। दर्शकों की एंट्री मैच के लिए निःशुल्क है। झारखंड के अलग होने के बाद यह पहला मौका है जब जेआरडी स्पोर्ट कॉम्प्लेक्स में किसी अंतर्राष्ट्रीय टूर्नामेंट का आयोजन हो रहा है। धन्यवाद।
यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.